इन लोगों के समस्या का समाधान नहीं हुआ। आखिर इन लोगों की क्या गलतियाँ हैं? लेकिन ये लोग क्या कहाँ जाएंगे, कैसे गुजर बसर करेंगे? ना इन लोगों के पास पैसा है और ना ही इन लोगों के पास किसी प्रकार का सर्किल है। और इनकी हालत आप देख रहे हैं, चलने में असमर्थ हैं, दोनों पाँव कंडम है। इस वीडियो को आप देख देखेंगे और देखकर ज़रूर एक्शन आप लेंगे।
खैब
आप एक्शन नहीं लेते हैं तो इसका मतलब कि आप विकास नहीं करना चाहते हैं। सिर्फ एक व्यक्ति के राशन मिलने से क्या पूरा परिवार चल जाएगा? सरकार इसीलिए पंचायती राज का गठन की है कि गांव कस्बे का विकास हो सके। नमस्कार दोस्तों, आज हम वैसे जगह पहुंचे हुए हैं जो कि आप लोग कल्पना भी नहीं कर सकते हैं। सरकार इन लोगों पर ध्यान ही नहीं देती है। सरकार की पता नहीं इन लोगों को जानती है कि नहीं जानती है कि ये लोग इस धरती पर हैं कि नहीं। इस पंचायत के जो मुखिया हैं, वार्ड हैं, कम से कम इन लोगों पर ध्यान देना चाहिए।
कोई काम नहीं
लगभग आप लोगों का शादी कितना दिन हुआ?
नौ साल।
नौ साल
नौ साल शादी हो गया।
हाँ।
नौ साल शादी का हो गया और एक बच्चा भी है। आइए इधर आओ,
और बेटा।
इधर बैठ जाओ। एक बच्चा भी है और अभी तक इनको ना आवास मिला है, ना राशन मिला है और ना ही साइकिल इन लोगों को मिला है, जो कि हम आप लोगों को दिखा रहे हैं कि ये दोनों पैर से विकलांग है, अपने हाथ से ही चलती हैं और हाथ से ही सारा काम करती है। पैर का आ, काम नहीं है, यानी पैर काम नहीं करता है। अगर इस इन लोगों को सरकारी लाभ नहीं मिलेगा तो फिर किन को मिलेगा? हम यही बताने का प्रयास कर रहे हैं आप लोगों से कि जो सक्षम है, जो सब चीज़ में अच्छे हैं, संपन्न है, उनको सारी सुविधाएं मिलती है सरकार की ओर से और इन लोगों को कोई सहारा नहीं है। इन लोगों का ना पिताजी हैं, ना भाई हैं, भाई हैं लेकिन सब लोग अलगे हैं। इन लोग बाहर आकर ये जो हमारे पीछे आप छेदवाली देख रहे हैं, ईंटे के घेराव देख रहे हैं, इन लोगों ने अपने मजबूरी में कर्ज लेकर पैसा गिनवाए हैं, इसलिए कि ताकि किसी प्रकार का हमको दिक्कत ना हो। अभी तक आवास नहीं मिला है। बताइए, इन परिस्थितियाँ में आ, कोई काम ना आए तो फिर किस काम की ये सरकार है, किस काम की ये मुखिया और किस काम की वार्ड और किस काम की ये ब्लॉक, जो कि इन लोगों का काम ना हो। आपका क्या नाम हुआ?
मंजू देवी।
आप कहाँ के रहने वाली है?
चाना को।
नहीं, हेनमा आप हैं अरग पंचायत में।
और पंचायत में।
हाँ हेनवा गांव है, आप इधर बा, बाहर आ चुकी हैं।
हाँ।
वैसे हम आप लोगों को बता दूं कि इनके गांव के ही हम हैं और इनको उतना जानकारी नहीं है कि चाना है या हेनवा है, लेकिन ये जो हम ये लोग अपना घर बनाए हैं, यानी रहने का जो ठिकाना भी बनाए हैं, ये चाना मौजा में पड़ता है, इसलिए इन लोगों को जानकारी है कि हम चने में हैं। लेकिन इन इन लोगों का घर हुआ हेनवा, ठीक है, आप लोगों को हम कंफर्म कर दिए, उतना ये लोग नहीं जानते हैं, जानते हैं सब कुछ, लेकिन चाना में आ जाने की वजह से इन लोगों का जानकारी हो गया कि हम चाना के हैं। लेकिन voter ID card, Aadhaar card जो कि है हेनवा है, अरग पंचायत में पड़ता है। और इन लोगों का न आवास मिला है, न राशन मिला है, न साइकिल मिली है। और कैसे यापन ये लोग करते हैं, कितना परिस्थितियाँ विकट है जो कि इन लोगों को सामना कर, करना पड़ता है। और इनका नाम क्या हुआ, आपका क्या नाम हुआ?
कन्हैया साहू।
ये कन्हैया साहू जी हैं। और देखिए नौ साल शादी का हो गया, लेकिन अभी तक कोई सुविधा नहीं मिला। सिर्फ इनका ही राशन मिलता है ना, आपका राशन मिलता है?
हाँ हमारा राशन खाली मिलता है हमारा औरत को नहीं मिलता है हमारा बेटा को
नहीं मिलता है। जो कि मंजू मंजू देवी है, मंजू है ना नाम, मंजू देवी जी हैं, इनका अभी तक राशन नहीं है, ना ही इनका एक साइकिल मिला है।
मंजू।
और हम बता दें आप लोगों को, हम इस आ, मतलब कि परिस्थिति में वीडियो बना रहे हैं, हम आप लोग महसूस कर सकते होंगे कि हम कैसे बैठे हैं। और हमको यहाँ आने के लिए ये लोग नहीं हमको बुलाए हैं, हमको आना पड़ा, क्योंकि हम देख रहे थे बहुत दिनों से कि किसी प्रकार का लाभ इन लोगों को नहीं मिल रहा है। और बड़े बड़े अच्छे अच्छे घर के लोग लाभ उठा रहे हैं, अच्छे अच्छे घर के लोग कॉलोनी ले रहे हैं, अच्छे अच्छे घर के लोग आवास उठा रहे हैं, राशन उठा रहे हैं, अच्छे घर के लोग साइकिल उठा रहे हैं, जो कि विकलांग हैं, उन लोगों के पास सक्षम है, वो लोग सक्षम है कि अपने पैसा से खरीद लेगा, लेकिन फिर भी सरकार से ये लाभ लेने के लिए लोग उत्सुक हैं। लेकिन ये लोग क्या कहाँ जाएंगे, कैसे गुजर बसर करेंगे? ना इन लोगों के पास पैसा है और ना ही इन लोगों के पास किसी प्रकार का सर्किल है। सर्किल का मतलब कि ना लगाव है किसी से, ना बात विचार है किसी से, अपना ज़िंदगी गुजर बसर किसी तरह करते हैं। कोई आया है कि नहीं अभी तक यहाँ मुखिया या वार्ड आपको सांत्वना देने के लिए?
ना ना को कोई कोई ना।
मुखिया भी नहीं आते हैं।
ना मुखिया।
एक बात और हम बता दूं, मुखिया के डर के मारे वार्ड भी नहीं बोलते हैं मुखिया से कि ये विकास करने चाहिए। बिहार की स्थितियाँ है, सिर्फ हम एक पंचायत की बात नहीं बोल रहे हैं, हर एक बिहार की ये स्थितियाँ है कि डर के मारे वार्ड मुखिया से नहीं बात करता है। नब्बे परसेंट नब्बे परसेंट वार्ड है जो मुखिया से सवाल नहीं करता है कि अगर हम सवाल कर करेंगे तो हम पर आ, किसी प्रकार का दिक्कत हो सकता है। मुखिया के साथ आ, बात करो, आप वार्ड हो, हो कम से कम मुखिया को समस्या अपना बताओ। और मुखिया के भी फर्ज बनता है कि पूरा पंचायत में घूमे, समस्या जन जन से पूछे कि किसका कौन सा समस्या है। आखिर वोट लेने के लिए आप आते हैं, समस्या नहीं आप पूछ सकते हैं? कहाँ जाएंगे इन लोगों को तो पते नहीं है कि हमको कहाँ जाना होगा, हमको कहाँ न्याय मिलेगा, इन लोगों का तो पता नहीं है। तो आपकी फ़र्ज बनती है, आप लोगों की फ़र्ज बनती है, ना कि कोई दूसरा यहाँ पर आएगा करने के लिए। ठीक है, आप रास्ता ना दीजिए, लेकिन कॉलोनी तो आप दे सकते हैं ना। शौचालय, पैसा मिला है शौचालय का?
ना।
शौचालय का भी पैसा नहीं मिला है। हमारे पीछे आप देख देखते होंगे कि हम वीडियो बना रहे हैं, शौचालय ये लोग बनाए हैं कर्ज लेकर और पैसा नहीं मिल रहा है। इसका मतलब कि ये लोग नहीं बोलेंगे तो इन लोगों को नहीं मिलेगा। इन लोगों को पते नहीं है कहाँ हमको जाना है। ये आँख से डैमेज है, इनका दोनों आँख ख़त्म है, पाँच से दस मीटर दिखाई नहीं दे रहा है इन लोग इनको। किसी तरह टो टो के चलते हैं ये। और इनकी हालत आप देख रहे हैं, चलने में असमर्थ हैं, दोनों पाँव कंडम है, चलने की स्थिति में नहीं है। और एक उसी में एक बच्चा है, कैसे गुजर बसर करती होंगे ये लोग, आप कल्पना भी नहीं करते होंगे कि कैसे जी, ज़िंदगी जी रहे हैं लोग। हम मजबूर होकर वीडियो बना रहे हैं। इस वीडियो को आप देख देखेंगे और देखकर ज़रूर एक्शन आप लेंगे।
खैब
आप एक्शन नहीं लेते हैं तो इसका मतलब कि आप विकास नहीं करना चाहते हैं।
जले लायक
नौ साल हो गया शादी का, नौ साल में कुछ नहीं हुआ है अभी।
ये रोटी बा।
सिर्फ एक व्यक्ति के राशन मिलने से क्या पूरा परिवार चल जाएगा?
वो पाँच किलो।
पाँच किलो में कितना खाएंगे आप?
पाँच किलो ले ना मिले पाँच किलो मिलेला।
पाँच किलो मिलता होगा।
पाँच किलो मिलेला हाँ।
हाँ, तो बताइए आप कौन सी ज़िंदगी ये लोग जिएंगे? अभी तक इन लोगों को समझ इन लोगों के समस्या का समाधान नहीं हुआ। आखिर इन लोगों की क्या गलतियां हैं? आपके पास नहीं गए, इनके पैर है कि जाएंगे आप लोग के पास? इनके पास पैर है? सरकार इसीलिए पंचायती राज का गठन की है कि गांव कस्बे का विकास हो सके, जनता के समस्या को समाधान आप कीजिए। आप लोग को इसीलिए लाया जाता है, आप लोग को पद पर इसीलिए बैठाया जाता है ताकि आप लोग विकास कर सके। चलिए ज़्यादा हम नहीं बोलेंगे, इतना ही पर अपना अपना वीडियो को समाप्त करते हैं। जय हिंद।
जय।